ग्वालियर सकल जैन समाज ने पुलिस अधीक्षक से मिलकर गोपाचल पर्वत के संरक्षण न्यास मंत्री अजीत बरैया पर घातक हमला करने वाले लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। गौरतलब है कि गोपाचल पर्वत पर जैन समाज के ऐतिहासिक धार्मिक स्थल हैं, जहां देश विदेश से श्रद्धालु तीर्थंकर के दर्शन करने के लिए आते हैं। लेकिन यहां प्राकृतिक छटा के साथ ही असामाजिक तत्वों का जमावड़ा भी रहता है। 23 जुलाई की शाम के वक्त कुछ लोग गोपाचल पर्वत के मुख्य द्वार के नजदीक कार में शराब पी रहे थे। चौकीदार ने उन्हें जैन समाज के पवित्र तीर्थ स्थल गोपाचल पर्वत के मुख्य द्वार से हट जाने को कहा तो कार में मौजूद लोगों ने चौकीदार की हिदायत को अनसुना कर दिया। इसके बाद न्यास के मंत्री अजीत बरैया वहां पहुंचे और समझाइश देने की कोशिश की, लेकिन कार में मौजूद लोगों ने उन पर डंडे से वार कर दिया, जिससे उनका सर फट गया और वो लहूलुहान हो गए। इस मामले में पड़ाव थाने की पुलिस ने मामला दर्ज किया है, लेकिन आरोपियों में एक वकील के शामिल होने से पुलिस की जांच ठंडी पड़ गई है। उल्टे वकील पुलिस को जैन समाज के लोगों पर मुकदमा दर्ज करने के लिए दबाव बना रहे हैं। खास बात यह है कि जैन समाज के लोगों ने 20 जुलाई को ही देश के सभी प्रमुख जिला मुख्यालयों पर अपने समाज के संतों और वरिष्ठ लोगों की सुरक्षा व्यवस्था को लेकर ज्ञापन सौंपा है। इसके तीसरे दिन ही इस घटना ने जैन समाज को झकझोर दिया है। पुलिस अधीक्षक ने इस मामले में उचित कार्रवाई का भरोसा दिया है।
करें। अपना नाम बताइए।
आज किस तरह
राजेंद्र जैन एडवोकेट।
क्या घटना को लेके आज एसपी साहब को ज्ञापन देने आए अपन लोग?
ग्वालियर में जैन धर्म का एक प्रमुख क्षेत्र है गोपाचल। गोपाचल जैन धर्म का आस्था का केंद्र तो है ही, लेकिन पर्यावरण की दृष्टि से बड़ा रमणीय क्षेत्र है। उस क्षेत्र पर निरंतर गुंडागर्दी, असामाजिक तत्व, ये सारे तत्व इकट्ठित होते हैं और उसी संदर्भ में परसों एक घटनाक्रम हुआ। कुछ शराबी असामाजिक तत्व और क्षेत्र पर आए और आकर उनने मारपीट की। हमारे क्षेत्र के जो महामंत्री हैं अजीत बरैया जी, उनके साथ मारपीट की और दबाव बनाया कि उनकी कोई रिपोर्ट दर्ज ना हो। तो ऐसे असामाजिक तत्वों को संरक्षण ना मिले, वहाँ निश्चित रूप से सुरक्षा की व्यवस्था सुदृढ़ होना चाहिए, जिससे असामाजिक तत्व किसी तरह से अपन अपना पाए।
जैन समाज के कुछ लोग आए थे ज्ञापन देने, क्या पूरा मामला था उसमें, किस तरह कार्रवाई की जाए?
इसमें ये 23/7 की घटना है और गोपालांचल पर्वत पे जहाँ जैन मंदिर भी है, वहाँ पर जो फरियादी है उसने रिपोर्ट दर्ज कराई थी कि एक कोई किसी अधिवक्ता के खिलाफ कि वो अपनी गाड़ी से आए थे और उनको तेज़ी से ला रहे थे। इसी बात को लेके उन्होंने उसे रोकना चाहा कि वो तेज़ गति से गाड़ी न चलाए और इसी बातचीत के दौरान उनके बीच में विवाद हुआ। विवाद होने के कारण आरोपी ने अपनी गाड़ी में से डंडा निकाला, उसके सिर पर मार दिया। इस पर से आरोपी के खिलाफ समुचित धाराओं में मामला पंजीबद्ध किया गया है। क्योंकि आज जो जैन समाज के प्रतिनिधि आए थे उन्होंने ज्ञापन देकर के आरोपी के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है।
कल वकीलों द्वारा अभी चक्का जाम किया गया
कल जो आरोपी पक्षकार की ओर से जो अधिवक्ता संघ है, उन्होंने इंद्रगंज थाने के पास में एकत्रित होकर के एक आवेदन उनके द्वारा भी दिया गया है, जो सीएसपी इंद्रगंज को जांच के लिए भेजा गया है। जो भी तथ्य आएंगे उस हिसाब से कार्रवाई की जाएगी।